लखीमपुर कान मामले में जाज टीम ने 14 लोगों को आरोपी बनाया है इन आरोपियों में ग्रहर राज्य मंतरी अजय मिश्र का एक रिष्टदार भी शामिल है मामले का मुख्या आरोपी केंद्री मंतरी का बेटा आशीश मिश्र है तीन अक्टूबर को तिकुनिया कजबे में हुई हिंसा में चार किसानों और एक पत्रकार सहित आठ लोगों की जान चली गई थी इसी तारिक को रात में एफ आयार दर्ज कराई गई थी और इसमें 14 लोगों को मामले का आरोपी बताय गया था उदर भाज़ुपा नेता की ओर से दर्ज कराई गई एफ आयार में अब तक साथ आरोपियों की गिरफतारी हो चुकी है अब सवाल उठ रहा है कि क्या चार्शी दाखल होने के बाद आज़े मिश्र टेनी ग्रहराज्य मंतरीपत से स्तीफा दे देंगे विपक्ष लगतार इस मुद्दे को भुना रहा है लगतार दबाव बनने पर सरकार ने भी संसत से लेकर सलक तक यही कहा अगर टेनी का बेटा दोशी पाया जाता है तो नियम अनुसार कारवाई होगी यह जैमिश्र टेनी हैं खुद बोल चुके हैं कि अगर उनके बेटे के खिलाफ एक भी सबूत मिलेगा तो वो स्तीफा दे देंगे चार्शी दाखिल कर दी गई है किस मामले में ठीक है वही तिकुनिया तिकुनिया हिंसा मामले से जूड़ी तक तक टिकुनिया हिंसा मामले से जूड़ी